अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, यकीनन आलू का samosa तो सबको ही बहुत पसंद होगा, पर सब यही सोचते हैं कि ये बनाना इतना मुश्किल है, इसलिए सब बाहर जाते हैं, फिर वो हाइजीनिक हो, नॉन हाइजीनिक हो, टेस्टी हो या ना हो, बाहर का ही खा लेते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, ये बनाना बहुत आसान है। मैं बिल्कुल इजी तरीके से आपको samosa बनाने की रेसिपी बताने वाली हूँ, वो भी ट्रेडिशनली मेथड से samosa जैसे बनता था एक सिंपल से आलू की स्टफिंग के साथ, वो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना वक्त ज़ाया किए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। एक बड़े बर्तन में ले लेना है दो कप मैदा, एक कप गेहूं का आटा, आधा कप सूजी। इसमें हम डाल लेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच अजवाइन, लेकिन इसको हाथ से क्रश करके डालना है, और लगभग एक, एक से दो चुटकी कलौंजी। नमक डाल लेना है स्वाद अनुसार, मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच। और इसमें मैं डाल रही हूँ देसी घी तीन बड़े चम्मच। अगर आपके पास घी नहीं है तो आप तेल भी इसमें डाल सकते हो, तीन बड़े चम्मच। उसके बाद इन सब इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। बेसिकली हम इसे खस्ता कर रहे हैं और मिक्स करने के बाद इस तरह से हाथ से प्रेस करके चेक करिए कि ये खस्ता हुआ है या नहीं। ये परफेक्ट खस्ता हो गया है। तो अब थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका हमें एक डो यानी कि आटा तैयार कर लेना है। पानी ज़्यादा नहीं डालेगा फ्रेंड्स, हमें एक टाइट डोर चाहिए, एक टाइट आटा चाहिए। ये देखिए, इस तरह से परफेक्ट आटा गूंदने के बाद इसे हमें ढक के रख देना है लगभग आधे घंटे के लिए, एक घंटे के लिए भी आप रख सकते हो। जब तक कि ये सेट हो रहा है हम आलू की स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालने के बाद इसमें हमें कुछ मसाले डालना है, जैसे कि, अ, सूखी धनिया, ज़ीरा, राई और बड़ी सौंफ, ये सब लेना है आधा बड़ा चम्मच। अजवाइन लेना है आधा छोटा चम्मच और कलौंजी लेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच। तेल में इसे डाल लेना है और साथ में थोड़े कड़ी पत्ते डाल लेंगे। इन सबको लगभग बीस से तीस सेकेंड फ्राई करेंगे हम और फिर इसमें हम ऐड कर लेंगे हरी मिर्च। पाँच से छः हरी मिर्च को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है और वो भी डाल देना है। साथ में हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन जो कि क्रश किया हुआ है, उसका पेस्ट नहीं है। गैस के फ्लेम को मीडियम कर देना है और इसे एक मिनट भूनने के बाद इसमें एक बड़ा चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड कर लेंगे और इसे भी लगभग आधा मिनट भूनेंगे। और फिर इसमें ऐड कर लेना है आधा बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसे लगभग दस से बीस सेकेंड ही फ्राई करना है। और फिर इसमें हम ऐड कर लेंगे हरा मटर। ये ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आपके पास है हरे मटर तो डालिएगा। फिर हम नमक डाल लेंगे स्वाद अनुसार। गैस का फ्लेम अभी भी मीडियम है फ्रेंड्स और अभी इसे हमें एक मिनट भूनना है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे आलू। मैंने चार बड़े साइज़ के आलू को बॉईल करके उसे मैश कर ली हूँ हाथों से ही, बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है। आप देख सकते हो वीडियो में मैंने जिस तरह से मैश की हूँ उसी तरह से मैश करिएगा और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए मसालों में। उसके बाद मैं इसमें एक मुट्ठी धनिया पत्ती डाल रही हूँ चॉप की हुई।
और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए, इतना आसान है स्टफिंग बनाना जो कि रेडी हो गया है। अब मैं चेक कर लेती हूँ हमारा जो आटा वो परफेक्ट सेट हुआ है या नहीं। थोड़ा सा इसे और गूंद लेना है, हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है हाथों से ही। बस उसके बाद हमारा आटा रेडी हो जाएगा। उसके बाद इसके हमें पेड़े बना लेना है। थोड़े से बड़े साइज़ के पेड़े रखना है क्योंकि एक पेड़े से हम दो समोसे बनाने वाले हैं। और जो ये रोटी बनेगी इसकी लेयर जो है वो थोड़ी मोटी रखना है फ्रेंड्स, जैसे कि जनरली समोसों में होती है जो हम बाहर खाते हैं। ये देखिए इस तरह से, और इसे बीच से कट कर लेना है। तो ये दो शीट रेडी हो गई है समोसे की। अब इसके अंदर स्टफिंग भरने के लिए हमें शीट के एक कॉर्नर पे थोड़ा सा पानी लगा लेना है और फिर दोनों कॉर्नर को फोल्ड करते हुए एक दूसरे पे स्टिक कर देना है इस तरह से। ये देखिए, तो ये एक कोन की तरह रेडी हो जाएगा। फिर इसके बीच में हमें आलू की स्टफिंग डालनी है। स्टफिंग डालने के बाद जो ऊपर बचा हुआ कॉर्नर है शीट का, उस पर थोड़ा सा पानी लगा लेना है और फिर दोनों कॉर्नर को एक दूसरे से चिपका देना है पानी की मदद से। और जो बचा हुआ हिस्सा है इस तरह से फोल्ड करके चिपका देना है शीट का और अच्छे से प्रेस कर लेना है ताकि फ्राई करते वक्त ये खुले ना और इसके अंदर तेल ना भर जाए। इसी तरह से सारे शीट्स के अंदर हमें स्टफिंग करके samosa रेडी कर लेना है। तो चलिए स्टफिंग करके तो samosa रेडी हो गया है, अब फ्राई करने की बारी है। तो कढ़ाई में अच्छा ज़्यादा तेल डाल देना है ताकि जो समोसे हैं वो अंदर डिप हो जाए। और जैसे ही तेल मीडियम गर्म हो, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है ताकि समोसे हमारे जले ना, वैसे ही हमें इसमें समोसे डाल के इसे अच्छा सा हल्का ब्राउन कलर आने तक के फ्राई कर लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, समोसे हो गए हैं तैयार। तो अब इसे कढ़ाई से निकाल लीजिए। है ना ये बिल्कुल ही सिंपल सी रेसिपी फ्रेंड्स। तो जब हम घर पर ही रह के सिंपली एक हाइजीनिक samosa बना के खा सकते हैं तो क्यों बाहर जाना। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और आपको ये रेसिपी कैसी लगी है मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को फॉलो करिए। Thank you for watching. Bye.